नमस्कार दोस्तों, आज बताने वाला हूं कैसे आप FORM16 या FORM16A डाउनलोड करेंगे, जो TDS सर्टिफिकेट होता है। सिंपल आपको गूगल पे आना है और यहाँ पे लिखना है INCOME TAX DEPARTMENT और आपको INCOME TAX की साइट पे आना है। ये देख सकते हैं income tax dot G O V dot in I E C F O portal. इस पोर्टल पे आएंगे। देखो ये INCOME TAX का ई फाइलिंग पोर्टल है। यहाँ पे आने के बाद आपको कर लेना होगा लॉगिन। अगर आप रजिस्टर्ड नहीं है तो सबसे पहले आपको रजिस्टर्ड करना होगा। लॉगिन के लिए पैन नंबर यूज़ करेंगे, यूज़र आईडी होता है, देन पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया है वो पासवर्ड, पासवर्ड डाल के इसको कर लेंगे लॉगिन। चलिए मैं कर लेता हूँ लॉगिन। सो दोस्तों ये मैंने कर लिया है लॉगिन। अभी करना क्या है, FORM16 या FORM16A को डाउनलोड करने का तरीका बताऊंगा। अभी करना क्या है दोस्तों, यहाँ से जाना है आपको ई फाइल में, INCOME TAX रिटर्न में और व्यू 26 AS में जाएंगे। ये पॉपअप आएगा, बोलता है कि आपको एक दूसरी वेबसाइट पे ले जाएगा ये, कोई बात नहीं, कंफर्म पे क्लिक करना है। देखो ये है ट्रेसेस की वेबसाइट। अभी यहीं से हमारा FORM16 और FORM16A डाउनलोड होगा। तो चलिए इसको डिटेल में समझते हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। सो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ बोलता है कि आप FORM16 या FORM16A को जनरेट कर सकते हो। इस पर क्लिक करेंगे और ये ट्रेसेस की साइट पर जनरेट होता है। देखो ट्रेसेस की साइट पे ऑटोमेटिक लेके आ जाएगा। अभी प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। देखो यहाँ पे आने के बाद आपको करना क्या है, view tax credit, provisional TDS certificate, form 16 या FORM16A और साथ ही साथ फॉर्म 27D को भी निकाल सकते हैं। मतलब FORM16, FORM16A दोनों ही यहीं से आपको निकलेगा। इस पर क्लिक करेंगे। मैं आपको बता दूं, देखो ये जो सर्टिफिकेट होता है ये प्रोविजनल बेसिस पे होता है, ठीक है, ओरिजिनल नहीं होता। ओरिजिनल आपको जिसने TDS काटा है वही आपको ओरिजिनल TDS सर्टिफिकेट देगा, ओरिजिनल FORM16 या FORM16A देगा। यहाँ पे आप प्रोविजनल बेसिस पे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे लिखना होगा टैन नंबर, जिसने भी TDS काटा है उसका अगर आप FORM16 या FORM16A निकालना चाहते हैं तो टैन नंबर। अभी टैन नंबर के लिए आपको क्या चाहिए होगा, आपको डिटेल चाहिए होगी कि किसने मेरा TDS काटा है। इसके लिए सबसे पहले तो आप फॉर्म 26 AS देखो, देखो यहाँ पे व्यू 26 AS, यहाँ पे आ गया व्यू 26 AS पे, यहाँ से लेंगे असेसमेंट ईयर। मान के चलिए कि मैं देखना चाह रहा हूँ फाइनेंशियल ईयर 22-23 का, तो उसके लिए असेसमेंट ईयर कौन सा हो जाएगा, उसके लिए असेसमेंट ईयर हो जाएगा 23-24, 23-24 ले लिया, व्यू एज है। यहाँ से लेंगे HTML, view download पे क्लिक करेंगे। अब एक्सपोर्ट एज PDF पे जाएंगे तो यहाँ से PDF में जो है फॉर्म 26 AS ये हो जाएगा ओपन। देखो ये हो गया ओपन। अभी मेरा मान के चलिए कि बैंक ने भी TDS काटा है और ये देखो फ्लिपकार्ट ने भी TDS काटा है। तो मैं क्या करूँगा, सिंपल है, अगर मैं फ्लिपकार्ट का FORM16 निकाल रहा हूँ तो इसके टैन नंबर को कॉपी करूँगा। देखो ये हो गया TAN number copy, control C से टैन नंबर कॉपी कर लिया। अभी आ जाएंगे व्यू क्रेडिट पे और यहाँ से आ जाएंगे FORM16 पे।
देखो यहाँ से टेन नंबर पेस्ट कर दिया हमने, टेन नंबर की डिटेल मिल गई। कौन से ईयर का है तो फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस का है, कौन से असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस आ गया। कौन सा फॉर्म डाउनलोड कर रहे हैं तो देखो अदर देन सैलरी होता है तो उसमें लेते हैं हम FORM16A, और अगर सैलरी से होता है तो FORM16 लेते हैं। तो अदर देन सैलरी का है मेरा तो FORM16A ले लिया। उसके बाद यहाँ से क्वार्टर ले लेंगे, मान के चलिए कि थर्ड क्वार्टर है, थर्ड क्वार्टर पे क्लिक कर लिया। अभी थर्ड क्वार्टर की TDS की रिटर्न नहीं गई होगी, मान के चलिए सेकंड क्वार्टर है, व्यू पे क्लिक करेंगे तो देखो दोस्तों ये आ गया हमारा प्रोविजनल FORM16A, जहाँ पे एम्प्लॉयर का यहाँ पे नाम आ गया जिसने TDS काटा है, और यहाँ पे मेरा नाम आ गया जिसका TDS कटा है। कितनी कितनी एंट्रियाँ हैं, कौन कौन से चलान के अगेंस्ट कटा है, वो सारी डिटेल आ जाएगी। देख सकते हैं ये ऐसे, ये आपको प्रोविजनल बेसिस पे होगा, ये ओरिजिनल नहीं है। ओरिजिनल आपको वही देगा जिसने TDS काटा है। तो ओरिजिनल अगर आपको चाहिए तो FORM16 उसी से लेना पड़ेगा जिसने TDS काटा है। ये प्रोविजनल बेसिस पे आप फिलहाल के लिए टेम्परेरी बेसिस पे ले सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट शेयर कर सकते हैं अपने सीए को जो आपकी आईटीआर वगैरह को प्रिपेयर कर रहा है या फिर जहां भी आपको देना है, इसका स्क्रीनशॉट शेयर कर सकते हैं। लेकिन ओरिजिनल आपको वही देगा जिसने TDS काटा है। समझ गए? देखो ऐसे ही निकालना होता है FORM16, ये FORM16 है। और अगर आपका सैलरी के ऊपर कटेगा तो आप यहाँ पे ले लोगे FORM16, फिर जिसने TDS काटा है उसका TAN number, financial year, quarter, ये सब सेलेक्ट करके व्यू पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपको दिखा देगा कि प्रोविजनल बेसिस पे आपका FORM16 का TDS CERTIFICTES आ जाएगा। ये फिर से बता रहा हूँ, ओरिजिनल नहीं होता, प्रोविजनल बेसिस पे होता है। ओरिजिनल वही पर्सन देगा जिसने आपका TDS काटा है। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।